kk pathak ने एक बार फिर से शिक्षा विभाग में जारी किया फरमान और साफ साफ कह दिया, सैलरी चाहिए तो करना होगा ये काम। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. Bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak लगातार सुर्खियों में हैं। एक तरफ जहां kk pathak को लेकर bihar शिक्षा विभाग के शिक्षक हंगामा कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर kk pathak ने एक बार फिर से फरमान जारी किया है। kk pathak ने शिक्षा विभाग ने विभागीय अधिकारी और कर्मियों पर शिकंजा कसा है। ये शिकंजा खासकर प्रखंड शिक्षा कार्यालय के कार्यरत अधिकारी और कर्मियों पर कसा गया है। मकसद है इसके रोस्टर के अनुरूप प्रतिदिन 100% स्कूलों का निरीक्षण करने का आदेश। दरअसल प्रखंडों के शिक्षा अधिकारियों और कर्मी अपने डेरा मुख्यालय में नहीं रहते, आवास दूर होने से वो 100% स्कूलों का निरीक्षण नहीं कर पाते। ये बात सामने आने पर शिक्षा विभाग के अधिकारी और कर्मियों को मुख्यालय के आवास में रहने की हिदायत दी है। स्कूल का सही तरह से निरीक्षण नहीं होना और शिक्षा विभाग से जुड़े प्रखंडों के अधिकारियों और कर्मियों का आवास मुख्यालय में नहीं होने को विभाग के अपर सचिव सह निदेशक ने काफी गंभीरता से ली है और सख्त कदम उठाए हैं। दरअसल विभागीय समीक्षा के क्रम में यह उजागर हुआ है कि प्रखंड शिक्षा कार्यालय में कार्यरत अधिकारियों और कर्मी रोस्टर के तहत 100% स्कूलों का निरीक्षण नहीं कर पा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि kk pathak ने एक बार फिर से bihar शिक्षा पदाधिकारियों के लिए फरमान जारी कर दिया है। फरमान में साफ साफ लिखा गया है कि जिन लोगों को स्कूल के निरीक्षण करने के आदेश दिए गए हैं वो लोग स्कूल का निरीक्षण करें, घर से ज़्यादा दूर स्कूल ना रहे और जो लोग घर से ज़्यादा दूर स्कूल रह रहे हैं उन पर एक्शन लिया गया है। अब उनकी सैलरी जो है उस पर बात सामने आई है। एक तरफ जहां bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak लगातार अपने फरमानों के लिए जाने जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर kk pathak के इस फरमान से शिक्षा विभाग के अधिकारियों में हड़कंप भी मचता हुआ नजर आ रहा है। अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में kk pathak के फरमान को लेकर bihar सरकार कोई एक्शन लेती है या फिर शिक्षा विभाग kk pathak को जिस तरीके से अभी तक उनकी बातों को सुनती आ रही है वैसे भी आगे सुनती रहेगी। एक तरफ जहां kk pathak को लेकर लगातार शिक्षा विभाग में आक्रोश भी देखने को मिल रहा है, शिक्षक kk pathak को लेकर लगातार कंप्लेन भी करते हुए नजर आ रहे हैं। kk pathak और राजभवन की टकरार की भी खबरें आए दिन आती रहती है और अब एक बार फिर से kk pathak ने कुछ ऐसे आदेश निकाल दिए हैं जिससे bihar शिक्षा पदाधिकारी जो कि खासकर स्कूलों का निरीक्षण करते हैं उन पर जो है वो मुसीबत बनती हुई नजर आ रही है। अब देखना होगा कि kk pathak को लेकर जो खबरें निकलकर सामने आ रही हैं उसमें कितनी सच्चाई है और kk pathak जो काम कर रहे हैं उस पर शिक्षा विभाग क्या कुछ एक्शन लेता है, ये तो देखना होगा आने वाले दिनों में। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।